हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो मैं चानल आज मैं आपको चोती चेस्ट का प्रिंसेस का ब्लाउज जो है उसकी कटिंग कैसे करनी है यह मैं आपको पताती हूँ अब देखिए चेस्ट का नाप है हमारा 34 इंच ब्लाउज की लंबाई है 13 इंच नेक फ्रंट नेक है हमारा 5 इंच बजू की लम्बाए 5 इंच और यहां पर ब्आजू का सीध बाजू की स्पापह। स्पाइब 6 इंच इसकाहरा बड़ों गोल्ट करकूं जाक नध्यूत्ट वह दोई कुए हम लिखने चेस्ट वंफुर्थ arrest चेस्ट का वनफोर्थ हमें कितना निकालना है साड़े आटी इंच हमारा चेस्ट का वनफोर्थ निकलता है तो हमें क्या करना है यह दिखिए इस तरह से हमें इसको फोल्ड करना है कि यह देखिए अभी यहाँ पर आपको साड़ाइट इंच साड़ाइट इंच हमारा चेस्ट का वनफोर्थ आता है और इसके आगे हमें देड़ इंच लेना है यहाँ पर हमने सिलाइ मार्चिंग लिए एक्ष्जाझ अब देी यहाँ पर हमने जितनी लंबाई हमने 1 प्लस की यहाँ पर हमने चेस्ट का वनफोर्थ साड़ाइट इंच और इस पर इसमें 24 प्लस किया है उसके बाद यहाँ पर हमें डाई इंच पर गले का मार्किंग करना है शोल्डर है हमारा ग्यारा इंच उसका हाफ लेते हैं हम साड़े पांच इंच यहाँ पर हमें साड़े पांच इंच पर एक मार्किंग करनी है अब देखिए यहांपे पिंच पे मार्किंग करनी है जो हम आर मुल लेते है इस तरह से हम इसका बॉक्स बनाते है है यहां पर हमें देड़ इंच पर बैक सड़ की गोलाई देनी है यह हमारी बैक सड़ की गोलाई आएगी देड़ इंच पर और यहां पर हमें एक इंच पर एक मार्किंग करनी है जो हमारी फ्रंट सेड की गुलाई आएगी यह देखिए यह हमारी बैक सेड की गुलाई यहाँ पर हमारा साड़े आटीन चेस्ट का वन्थ पूरता आता है और इसके आगे हमें देडी इंच आता है यहाँ पर हमें साड़े पांच इंच पर फ्रंट सेड का नेक आएगा यहाँ पर हम इस तरह से गुलाई देते हैं यह हम फ्रंट सेड का जो नेक है उसकी गुलाई दी है अब देखिए पहले तो हम इसको कट कर लेते हैं ताकि आपको समझ में आएगा बैक सेड फ्रंट सेड हम अलग करेंगे यहाँ पर हमारी यह बैक सेड की गुलाई है फ्रंट और बैक सेड का नेक हम साथ में कट कर लेते हैं बैक सेड का नेक हम बाद में कट करेंगे एक्ष्ट्रा लेके अब देखें यहाँ पर हमें फ्रंट सेड और बैक सेड को हम अलग कर लेते हैं यह हमारी बैक सेड है और यह हमारी फ्रंट सेड है अब देखें फ्रंट सेड की गुलाई हमें कट करनी है तो पहले हम फ्रंट सेड का जो प्रिंसिस कट है वो बनाते हैं यहाँ पे हमारा यह जो शोल्डर आता है शोल्डर का हमें सेंटर निकालना है शोल्डर का आप सेंटर निकालो यहाँ तो यहाँ पे इस तरह से फोल्ड करना है और इसका सेंटर निकालना है सेंटर के बिल्कुल सामने यहाँ पे एक मार्किंग करनी है यहाँ पे हमें साड़े चार इंच पे एक मार्किंग करनी है इस तरह से अभी साड़े चार इंच पे एक मार्किंग करने के बाद इस साड़े चार इंच पे एक मार्किंग करने के बाद इस साड़े में हम सववा इंच लेते हैं और इस साड़े में हमें सववा इंच लेना है ये सववा सववा इंच जो लिया है हमने इसे हमें इस तरह से इसमें जोईन करना है यहाँ पर भी हमें इस तरह से इसमें जोईन करना है यह जो सीधा 4.45 इंच हमने लिया है सीधा 4.75 इंच लिया है इसा हमने इस तरह से यह में यह आरमोल मेश को जोइन करना है यह देखिए यहां सब्सक्रास करना के बाद यह जो फ्र refresh प्रॉन्ट सेने की गोलाई इसे हम कट कर लेते हैं इस तरीके से हमें इसको कट करना है अब यह दोनों पार्ट जो है यह हमने कट किये हैं लेकिन हमें यह जो पार्ट होते हैं यह नहीं लेना इसको हमें बढ़ाना है बढ़ाने के बाद जो पार्ट बढ़ाते है वो उसके उपर हमें कटिंग करनी है अब देखें इस सैड में जैसे सेंटर से हमने साड़े चार इंच लिया था इस सैड में सवा इंच और इस सैड में सवा इंच लिया था दोनों सैड में सवा सवा यह देखें यहाँ पर हमें सववा इंच पर एक मार्किंग करनी है अब भी सववा इंच पर मार्किंग करने के बाद इसे हमें इस तरह से लेना है और इस तरह से क्रॉस में रखना है यहाँ पर हमें इसको क्रॉस में रखना है और इसे यह जैसा है वैसे हम मार्किंग करना है और इसकी कटिंग करनी है यह देखिए इस तरह से हम इसको कट कर लेते हैं इस तरह से हमने यह पार्ट जो है इसे कट किया है अभी दूसरा जो पार्ट है दूसरे पार्ट को भी हमें इस तरह से कट करेंगे एक श्रा जो पेपर है उसको हम कट कर लेते हैं अब देखिए यह जो पार्ट आता है हमारा इस साड़ से हमने सब्वा इंच बढ़ाया था तो इसके एपोजिट साड़ से हमें सब्वा इंच बढ़ाना है तो इसे आपको क्या करना है ईस तरह से लेना है और इसे क्रॉस में रखना है यह देखिए और यह जो सव इंच है इसे हमने बढ़ाया है उपर के साड़ में नहीं बढ़ा थे और इसे इस तरह से लेना है और यहां पर हम इसकी कटिंग कर लेते हैं इस तरह से हमें ये ये पारट जो है इसे हमनेकर्ट किया है इस तरह से आपको ये फूस्त के उप्राट एटा है तो यहाँ पर मैंने आपको चोती चेस्ट का प्रिंसेस कट ब्लाउ जो है वो मैंने आपको कटिंग करके दिखाया है अब इसल्यूज जो है सल्यूज कैसे कट करनी है यहाँ से यहाँ तक इसमें मैं सल्यूज नहीं बनाऊंगी यह देखिए यहां से यहां तक हम क्रॉस में नापते हैं तो क्रॉस में नापने के बाद जितना हमारा क्रॉस आता है उसमें हमें आदा इंच प्लस करना पड़ता है आर्मोल जो है क्रॉस में नापना है आदा इंच प्लस करना है आदा इंच में प्लस करने के बाद जितना हमारा आर्मो लाता है वो निकलती है हमारी बाजू की चौड़ाई और उसमें हमें लंबाई जो है यह देखिए बाजू की लंबाई थी हमारी 5 इंच और बॉटम था इसका 6 इंच यहां भी हमें बाजू की लंबाई लेनी है 5 इंच, उसमें आपको 2.5 इंच और इक्सर लेना है याने कि चाड़े 6 इंच लेना है जो है कपड़े के उपर रखे कैसे कटिंग करनी है तो यहां पर मैंने बहुत सिंपल तरीके से आपको बताया है जो भी समझ में नहीं आया होगा आप कमेंट्स बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं मैं उसके उपर वीडियो बना के फिर से आपको समझाओंगे तो अगर मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो मेरे वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राब कीजिए थैंक्यू फो राचिंग इस वीडियो